अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम Seventh Right पढ़ने जा रहे हैं जो कि है extended time set aside for reading. हमने ये समझना है कि ये एक्सटेंडेड टाइम कैसे डिफरेंट है उस टाइम से जो हम स्कूल में एलोकेट करते हैं मे बी रीडिंग के लिए या लिटरेचर क्लास के लिए या लाइब्रेरी के लिए। तो let's give it a look कि ये क्या टाइम है और ये कैसे डिफरेंट है उस टाइम से जिसको अभी हम डिस्कस करने जा रहे हैं। सबसे पहले तो एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि रीडिंग हमारी सोशल और कल्चरल डेवलपमेंट को सपोर्ट करती है और डेफिनेटली बच्चों की भी सपोर्ट करती है। सोशल डेवलपमेंट में रीडिंग से बच्चे एम्पथी और सिंपैथी डेवलप करते हैं। वो जो करेक्टर्स के इमोशंस होते हैं उसमें वो अपने इमोशंस को आइडेंटिफाई करते हैं और डेफिनेटली वो दूसरों के इमोशंस को भी इस तरह समझने के काबिल हो जाते हैं। उनमें कल्चरल अंडरस्टैंडिंग पैदा होती है, ना सिर्फ अपने कल्चर के लिए, उन लोगों के लिए जिनका कल्चर आपसे मिलता जुलता लगता है पर होता नहीं है, और उन एथनिसिटीज़ के लिए या रिलीजियस ग्रुप के लिए जिनका कल्चर आपसे डिफरेंट होता है, उनकी रिस्पेक्ट के लिए, उनकी एक्सेप्टेंस के लिए। तो बुनियादी तौर पे जब हम बच्चों को रीडिंग शुरू कराते हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर जो हमें नज़र आता है वो ये आता है एबिलिटी टू इंटरलाइज इंफॉर्मेशन। जो बच्चे इंफॉर्मेशन पढ़ रहे हैं उसको उन्होंने अपने तौर पे सिर्फ पढ़ना ही नहीं है, उसका रट्टा ही नहीं मारना, बल्कि उसको इंटरनलाइज करना है, उसको समझना है, उसे कॉम्प्रीहेंड करना है कि ये है क्या चीज़। और ये एक कोर है हमारी बुनियादी तौर पर लिटरेसी और रीडिंग कॉम्पिटेंसी दोनों का, कॉम्प्रीहेंशन, कि वो समझें, उसको इंटरनलाइज करें और उसको अच्छी तरीके से अंडरस्टैंड करें, उसकी मीनिंग को जानें कि वो क्या है, इंटेलेक्चुअली भी और इमोशनली भी। इंपॉर्टेंट थिंग, बच्चों को हम कितना टाइम देते हैं रीडिंग के लिए, जो कि उनकी रीडिंग आवर्स जो स्कूल में एलोकेटेड हैं या ब्रेक या लाइब्रेरी आवर्स से हट के है। ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि बच्चों को कितना एंगेजमेंट का टाइम मिलता है उनकी रीडिंग एक्टिविटीज़ के लिए। ये डायरेक्ट फैक्टर है उनकी क्रिटिकल थिंकिंग के साथ, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के साथ और उनकी लैंग्वेज की अचीवमेंट के साथ। सो Extended टाइम इसलिए ज़रूरी है कि हर बच्चा ज़रूरी नहीं है कि जो एलोकेटेड टाइम आपके स्कूल ने फ़िक्स किया है वो उसी टाइम में रीडिंग कर ले या उसकी रीडिंग स्पीड इतनी ही हो और वो टाइम इनफ हो उस बच्चों के लिए, स्पेशली अगर वो बच्चा उसे इंजॉय कर रहा है, स्पेशली अगर वो बच्चा प्लेजर के लिए पढ़ रहा है, तो उसे एक्सटेंडेड टाइम की ज़रूरत है। रिसर्च फाइंडिंग्स हमें ये बताती हैं कि हमारी जो रीडिंग स्किल हैं they are strongly related to time engagement. किस टाइम एंगेजमेंट के साथ कि बच्चा कितनी देर पढ़ता है, स्कूल में वो कितना पढ़ रहा है और स्कूल के बाहर वो कितना ज़्यादा पढ़ रहा है। अमूमन जब हम बच्चों को किताबें देते हैं तो हमारा बुनियादी मकसद यही नहीं होता कि बच्चे उसे इंजॉय करें, हम उनको किताबें दे देते हैं आ, इसलिए नहीं कि वो उन किताबों को पढ़ना चाहते हैं। That's the reason. सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अगर आप बच्चों की रीडिंग इनकरेज करना चाहते हैं तो आप उनको चॉइस दें कि वो अपनी किताबें खुद चूज़ करें।
जो लिटरेचर वो पढ़ना चाहते हैं, जो पोइट्री वो पढ़ना चाहते हैं, जो टेक्स्ट वो पढ़ना चाहते हैं, वो उसे खुद पसंद करें और उसके बाद उसको खुद चूज़ करें। उसके अलावा we need to give them extended time ताकि वो अकेले पढ़ना चाहें तो अकेले पढ़ें और जितनी देर पढ़ना चाहें उतनी देर पढ़ें, या वो ग्रुप में पढ़ना चाहते हैं तो उनके साथ पढ़ें। We need to give them time ताकि जो कुछ उन्होंने पढ़ा है वो अपने दोस्तों के साथ, अपने टीचर्स के साथ, अपने केयर गिवर के साथ, अपनी फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर करें कि वो क्या सीख रहे हैं, वो क्या कर चुके हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है उन बच्चों की सोशलाइजेशन के लिए भी और उनकी एक्सप्रेशन ऑफ आइडेंटिटी के लिए भी। अदरवाइज़ हमारी जो रीडिंग है वो सिर्फ रट्टे और एक ऑब्लिगेशन तक रह जाएगी और जो उसका इम्पोर्टेंट फैक्टर है कॉम्प्रिहेंशन का, इंटरनलाइजेशन का, वो नहीं हो सकेगा। तो what we need to do is we need to actually have to engage or take out some time that they can spend with the guidance of knowledgeable literacy partner. जी, knowledgeable literacy partner उनको हेल्प आउट करते हैं उस टेक्स्ट को मीनिंगफुली समझने के लिए, उसके अंदर जो मैसेज है उस तक पहुंचने के लिए, और ये उनकी अपनी क्रिटिकल थिंकिंग के लिए, बच्चों की डेवलप करने के लिए बहुत ही ज़रूरी है। ये पार्टनर सपोर्ट करते हैं कि वो जो टेक्स्ट है, जो उसके अंदर मैसेज दिया गया है, चाहे वो एजुकेशनल सपोर्ट है या उनकी बच्चों की क्रिएटिव एक्सप्रेशन तक उनको ले जाने में उस टेक्स्ट को मदद करते हैं, उसकी ट्रांसफॉर्मेशन में उस टेक्स्ट को मदद करते हैं, जो हो सकता है बच्चा अर्ली एज पे खुद से ना कर सके। सो इम्पॉर्टेंट फैक्टर हमारे पास ये आता है कि हम एक लेज़र टाइम रीडिंग के लिए कैसे स्ट्रक्चर करें। इसके लिए फैमिलीज़ और कम्युनिटी और टीचर्स, तमाम लोगों को एंगेज होना चाहिए। फैमिलीज़ या जो हमारे केयर गिवर्स हैं, they need to find out a leisure time and they need to structure a new leisure time for children, ताकि वो उनके साथ बैठें, उनके साथ रीडिंग करें, उनके पास इतना वक्त हो कि वो बच्चों से बातें कर सकें और उन किताबों को डिस्कस कर सकें जो वो मिलके पढ़ रहे हैं। The structure of leisure time is critical, individual level पे भी है और स्कूल के लेवल पे भी है। इंडिविजुअल लेवल का मतलब है बच्चों के घर में भी उस टाइम का स्ट्रक्चर होना ज़रूरी है और स्कूल में टीचर्स का भी उस टाइम को स्ट्रक्चर करना ज़रूरी है। टीचर्स और ट्यूटर क्या कर सकते हैं स्कूल में? They can improve social practices. जो उनके पास टाइम टेबल मौजूद है और उसके अंदर जो टाइम एलोकेशन और स्लॉट्स अवेलेबल हैं उसके अंदर फ्लेक्सिबिलिटी ला सकते हैं ताकि बच्चों को जो है वो रीडिंग टाइम मिले और वो अपनी मर्ज़ी से एक एक्सटेंडेड टाइम तक पढ़ सकें और अपनी क्रिटिकल सेल्फ लर्निंग जो है उनकी हैबिट उनके अंदर डेवलप हो सके। कम्युनिटी मेंबर्स को क्या चाहिए, पॉलिसी मेकर्स को ये चाहिए कि वो लाइब्रेरीज़ को इंक्लूसिव बनाएं, उसके एनवायरनमेंट को ठीक करें, वो नेगेटिव फैक्टर्स जिसकी वजह से बच्चे लाइब्रेरी नहीं जा पाते या वो पढ़ने में इंगेज नहीं हो पाते, उन फैक्टर्स को हटाएं, ऐसी रिसोर्सेज प्रोवाइड करें जिसके थ्रू हमें कोई स्पेसेस मिल सकें, जगह मिल सकें, रिसोर्सेज मिल सकें जहां बच्चे अपना एक्सटेंडेड टाइम रीडिंग के लिए एलोकेट कर सकें और उसे इंजॉय कर सकें और उसको इस्तेमाल कर सकें।